क्या आप हमेशा ठकावट महसूस करते रहते हैं, आप हमेशा ट्रावल करते हैं, फिर भी आप हमेशा फ्रेश महसूस नहीं करते हैं, खाने के बावजूद भी आप हमेशा लो एनरजी रहती हैं, तो इस वीडियो को बिल्कुल अन तक देखें, मैं इसमें बताऊँगा कि कि इस तरह से बहुत ही सिंपल पदलती से आप हमेशा फ्रेश फूर्थी थे भरे रह सकते हैं, मेरा नाम एक राथ सामत है प्री सब्सक्राइब करें मेरे चानल सामत योगा को और बेल आइकन नबाए सबसे पहले मेरे विडियो को देखने के लिए जी हामे तो आज जो मुझे आपको बताना है वो है इसके बारे में ये है देखे हैं आप जी हाँ ये है रुद्राक्ष या इसे हम रुद्राक्ष से बोलते हैं ये किस तरह से यूज़ करनी है इसके क्या-क्या बेनिफिट्स है मैं आभी आपको बताता हूँ भारतिय संस्कृति में रुद्राक्षा बहुत महत्व माना जाता है रुद्राक्षा इंसान को हर तरह की हानिकारग उज्जा से बचाता है इसका इस्तमाल सिर्फ तपस्वी ही नहीं करते वलकि सांसारिक जीवन में रहने वारे लोग भी इसका इस्तमाल करते हैं चलिए जानते हैं कि किस तरह से इंसानी जीवन में नाकारत मक्ता को कम करने में रूद्रक्ष मदद करता है। रूद्रक्ष एक खास तरह का पेड़ है, एक खास तरह का इसका बीच होता है। ये पेड आम तोर पर पहड़ी एलागों में एक खास उचाई पर खास कर हिमालय और पश्टमी घाटी के सहीद कुछ और जगाओं पर भी पाया जाता है। अफसोस की बात है कि लंबे समय तक इन पेड़ों के रेल की पठरी बनाने में होने की कारण काफी सारे पेड हमारे जा चुके हैं। आज देश में बहुत कम रुद्राक्षे के पेड़ बच चुके हैं। आज ज्यादा तर रुद्राक्षे नेपाल, बर्मा, थाइलेंड या इंडोनीशा से लाए जाता है। रुद्राक्षे की खासियत यह है कि इसमें एक अनोकी तरह का संपदन होता है, यारे एक अनोकी तरह का वाइब्रेशन होता है, जो आपके लिए आपकी उर्जा का एक सुरक्षा कवश बना देता है। जिससे बाहरी उर्जा आपको परेशा नहीं कर पाती। इसलिए रुद्राक्षे ऐसे लोगों के लिए बहुत बेहुत अच्छा होता है, जिने लगातार यात्रा में होना आवश्य होता है, या वो लोग अलग-अलग जगाओं पर रहते हैं। आपने गौर किया होगा कि अगर आप कहीं बाहर जाते हैं, तो कुछ जगाओं पर तो आप फॉरण सो जाते हैं, लेकिन कुछ जगाओं पर आपको बहुत धके होने के बावजूद नीन नहीं आती। इसकी वजग यह है कि अगर आपकी आसपास का मोहल का यानि आपकी आसपास की उर्जा अनुकु नहीं है, तो आपको उस जगा ठहरना मुश्किल हो जाता है। रूद्राक्ष माला एक कवच की तरह काम करता है। रूद्राक्ष नकारत्मक उर्जा के बचने का एक असरदार कवच रहता है। कुछ लोग नकारत्मक शक्ति का इस्तमाल करके दूसरों को नुकसान पहुंच जाते हैं। यह अपने आप में एक अलग विज्यान है। अथरवेद में इसके बारे में विस्तार में बताया गया है कि कैसे उर्जा को अपने फाइदे दूसरे के नुकसान के लिए प्रयोग मिला जा सकता है। अगर कोई इनसान इस विद्या में महारत हासिल कर लेता है तो वो अपनी शक्ति के प्रयोग से दूसरों को किसी भी हद तक नुकसान पहुंचा सकता है। यहां तक कि दूसरे की मृत्यू भी हो सकती है। इन सभी स्थित्यों में रुद्राक्ष का बच की तरह कार कर काम करता है। आपको शायर ऐसा लगता होगा कि कोई मुझे क्यों नुकसान पहुंचाएगा लेकिन यहे जरूरी नहीं है कि जान पूछ कर आपको लक्ष बनाया गया हो। अन लीजिए आपके पास बैठे व्यक्ति को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की जा रही हो। लेकिन वह आज में उस उर्जा के प्रती ग्रहंची नहीं है। ऐसे में उसके बगल में बैठे होने की वज़े से उस शक्ति का नाकारतमक असर आप पर भी पढ़ सकता है। ठीक वैसे ही कि जैसे किसी सड़क पर दो लोग पूछे पर बोनी चला रहे हैं लेकिन गोली गलती से आपको लग जाती है। भले ही गोली आप पर नहीं चलाई गई फिर भी आप जखमी हो सकते हैं क्योंकि आप गलत वक्त पर गलत जगा पर मौजूद थे। हलाकि इस सबसे डरनी की ज़रूरत नहीं है लेकिन रुद्राक्ष ऐसी किसी भी परस्तिती से आपकी रक्षा करता है। गुरू एक रुद्राक्ष को अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग तरह से जागरूद करते हैं। परिवार में रहने वाले लोगों के लिए रुद्राक्ष अलग तरह से प्रतिश्ठित किया जाता है। अगर आप भ्रहमचारी या सुन्यासी हैं तो आपके रुद्राक्ष को दूसरी तरीके से उर्जित किया जाता है। ऐसा रुद्राक्ष सांसारी जीवन जी रहे लोगों को नहीं पहनना चाहिए। रुद्राक्ष एक मुखी से लेके 21 मुखी तक होते हैं जिन्हें अलग-अलग प्रयोजन के लिए पहना जाता है। इसलिए बस किसी भी दुकान से कोई भी रुद्राक्ष खरीद कर पहन लेना उचित नहीं होता। हलाकि पंचमुखी रुद्राक्ष सबसे सुरक्षित विकल्प हैं जो हर किसी स्तरी, पुरुष, बच्चे और हर किसी के लिए अच्छा माना जाता है। यह सेहत और सुख की दुरुष्टी से भी पायदे मन हैं जैसे रक्तचाप नीचे आता है और सनायू तंत्र, तनाव मुक्त और शांत होता है। अगर आपको यह विडियो अच्छा लगा, यूस्फुल लगा तो इसे बिल्कुल शेयर कीज़े और हमारे चानल को बिल्कुल सब्सक्राइब कीज़े। प्री सब्सक्राइब करें मेरे चानल सावंच यूगा को और बेल आइकन दबाए सबसे पहले मेरे विडियो को देखने के लिए।